हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं नवरात्रि स्पेशल साबूदाना बड़ा। इसको आपने कई बार बनाए होंगे और खाए भी होंगे, लेकिन आज से पहले आपने ना ही इस तरह से बड़ा कभी बनाए होंगे, ना ही देखे होंगे। बहुत ही ज़्यादा अनोखे तरीके से हम इस साबूदाना बड़ा को बनाने वाले हैं। साथ ही हम खाने में इतने ज़्यादा टेस्टी लगेंगे कि आप इसका टेस्ट भूल भी नहीं पाएंगे। साथ ही मैं आपको आगे टिप्स भी बताऊँगी जिससे आपके साबूदाना बड़ा एक ही बार में परफेक्टली बनकर तैयार हो जाए, ना आपके साबूदाना बड़ा कहीं से चिपकेंगे ना ही फटेंगे। बहुत ही आसान से सीक्रेट टिप्स आप लोग के साथ शेयर करूंगी, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो फिर चलिए हम साबूदाना बड़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। साबूदाना बड़ा बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक कप साबूदाना को पाँच घंटे के लिए पहले से ही गला के रख दिया था। यहाँ पे हमारा साबूदाना जो अच्छी तरह से गल कर तैयार हो गया, एकदम दाना दाना यहाँ पे हमारा अलग अलग हो गया है। सबसे मेन टिप्स यही है कि आप साबूदाना को कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए इसको गला के रखिएगा। आपका साबूदाना जितना अच्छा गलेगा आपके बड़ा उतने ही अच्छे बनकर तैयार होंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ग्रेटेड अदरक। आप व्रत में जो चीज़ नहीं खाते आप उसे स्किप कर सकते हैं। साथ ही हम डालेंगे दो तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च। साथ ही में अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच खड़ा जीरा। तो यहाँ पे हमने जीरा भी इसमें डाल दिया है। साथ ही हम डालेंगे एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स। इसको हमने व्रत के लिए ही बनाया है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें मेन चीज़ डालने वाले हैं जिसके बारे में मैं आपको बता रही थी, वो है यहाँ पे हमारी हरी धनिया हरी मिर्च की चटनी। जी हाँ फ्रेंड्स, आप इसमें हरी धनिया हरी मिर्च की चटनी ज़रूर डालिएगा। इसको हम इस तरह से डालेंगे तो हमारे बड़ा में एकदम अलग सा फ्लेवर आएगा। साथ ही हम खाने में इतने ज़्यादा टेस्टी लगेंगे कि आप इसको स्वयं बनाएंगे तभी आपको पता चलेगा। साथ ही में अब हम इसमें डालेंगे आधी कटोरी भुंजी हुई मूँगफली का पाउडर। इसको बनाना बहुत ही आसान है। आप मूँगफली को रोस्ट कर लीजिएगा, उसके बाद सीधा आप इसको पीस लीजिएगा। इसको आपको फाइन नहीं पीसना है, थोड़ी दरदरा ही पीसना है। अब हम इसमें डालेंगे दो उबले हुए आलू। इसको हमने दो घंटे पहले ही उबाल के रख दिया था। साथ ही में इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, आप याद रखिएगा। आप जब भी साबूदाना बड़ा बनाएं उसके लिए आप आलू पहले से बॉयल करके रख लीजिएगा, तुरंत बॉयल करके मत डालिएगा, क्योंकि जो हम तुरंत आलू उबालते हैं उसमें बहुत ज़्यादा पानी होता है, जिसकी वजह से हमारे बड़ा गीले हो जाते हैं और वो चिपकने लगते हैं। इसलिए आप आलू का पूरी तरह से पानी सुखाने के बाद ही डालिएगा। तो यहाँ पर हमने दोनों आलू को इस तरह से ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो तीन भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे एक कप साबूदाना लिया था, उसी हिसाब से यहाँ पे हमने दो उबले हुए आलू लिए थे। तो यहाँ पे हमने आलू को अच्छी तरह से ग्रेट कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। यहाँ पे हम सेंधा नमक डाल रहे हैं, अगर आप व्रत में नहीं डाल रहे हैं तो आप इसमें सादा नमक भी डाल सकते हैं। अब हम सभी चीज़ को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने साबूदाना बड़ा के लिए डो बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे। तो यहाँ पे हम अब इसकी इस तरह से छोटी छोटी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। आपको जितने भी बड़े साइज़ या छोटे साइज़ के बड़े बनाने हैं आप अपने हिसाब से बड़े छोटे कर सकते हैं। अब हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा मिश्रण लेते जाएंगे, हथेलियों में थोड़ा ऑयल लगा लेंगे और इस तरह से गोल कर लेंगे और इस तरह से पेड़ा जैसे बनाकर तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ पे हमने सभी साबूदाना बड़ा को बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं इनको फ्राई करने के लिए। इनको फ्राई करने के लिए यहाँ पे हमने तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पे हमारा तेल जो है गर्म हो चुका है। एक और बात मैं आपको बता देती हूँ, आपको तेल एकदम हाई फ्लेम में गर्म नहीं करना है, थोड़ी मीडियम ही करना है। अगर आप हाई फ्लेम में कर देंगे तो आपका बड़ा ऊपर से तो सिक जाएगा, लेकिन अंदर से वो कच्चा रह जाएगा, इसलिए आप इसको मीडियम फ्लेम में ही गर्म कीजिएगा। तो यहाँ पे हमारा मीडियम ऑयल जो है गर्म हो चुका है। अब हम एक एक करके इस तरह से साबूदाना बड़ा को डाल देंगे और गैस का फ्लेम थोड़ी मीडियम करेंगे। और मीडियम फ्लेम में हम दो मिनट के लिए साबूदाना बड़ा को इसी तरह से सेकने देंगे। उसके बाद हम पलट देंगे, पहले नहीं छुएंगे। अगर हम इसको पहले छू लेंगे तो हमारे बड़ा जो है चिपक जाएंगे, इसलिए हम इसको दो मिनट के लिए इसी तरह से सेकने देंगे। उसके बाद हम इसको पलट देंगे और दोनों साइड से इसको अच्छी तरह से सेक कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं साबूदाना बड़ा को सेकते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। यहाँ पे हमारे साबूदाना बड़ा जो अच्छी तरह से सेक कर तैयार हो चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने साबूदाना बड़ा को इस तरह से निकाल ली है। अब सेम प्रोसेस से हम बाकी के साबूदाना बड़ा को भी डाल देंगे। तो यहाँ पे हमारे सभी साबूदाना बड़ा जो है सेक कर तैयार हो चुके हैं। अब आप इसको हरी चटनी के साथ खा सकते हैं, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। अगर आप व्रत में हरी चटनी नहीं खा रहे हैं तो आप इसको दही में भी खा सकते हैं, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। आप एक बार इस तरीके से साबूदाना बड़ा ज़रूर बनाकर देखिएगा, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको साबूदाना बड़ा की recipe कैसी लगी और अगली recipe आप कौन सी देखना पसंद करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई recipe के साथ।